नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग कंप्लीट कर रहे थे घटना चक्र की पूरी की पूरी सीरीज और इसमें आज हम लोग बात करेंगे पॉलिटी सब्जेक्ट की। अगर घटना चक्र के अनुसार आप देखें तो अठारह नंबर टॉपिक है, अठारह नंबर टॉपिक है उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट। सबसे पहले आज हम लोग कंप्लीट करेंगे इसके कुछ छोटे से शॉर्ट टर्म थ्योरी को और उसके तत्पश्चात अप्रोक्स पंद्रह प्लस लगभग हम लोग एम सी क्यू भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए एक कदम सफलता की ओर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। भारत में उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के उपराष्ट्रपति की तर्ज पर बनाया गया है। आधिकारिक क्रम में यह पद राष्ट्रपति के बाद आता है। ध्यान रखिएगा, आधिकारिक क्रम में वरीयता के रूप में आपको ये दे सकता है। संविधान के अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का एक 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 उपराष्ट्रपति होगा। संविधान में ऐसी भाषा का प्रयोग किया गया है। अनुच्छेद चौंसठ के तहत उपराष्ट्रपति राज्यसभा का, ध्यान रखिएगा, पदेन सभापति माने ऑफिशियो चेयरमैन होगा। जिस अवधि के दौरान उपराष्ट्रपति अनुच्छेद पैंसठ के अधीन राष्ट्रपति के कृतियों का निर्वहन करता है, माने कार्यों का निर्वहन करता है, उस दौरान वह राज्यसभा के सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन नहीं करेगा तथा अनुच्छेद सत्तानवे के अधीन माने उसके अधीन सभापति के वेतन भत्ते का हकदार नहीं होगा। कितने बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जो उपराष्ट्रपति है उसको वेतन किस अधिकार पे दिया जाता है। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों का, ध्यान रखिएगा, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित भी होते हैं और मनोनीत सदस्यों द्वारा किया जाता है। लेकिन हमने देखा था कि राष्ट्रपति में वैसा नहीं होता है। दोनों सदनों के जो भी लोकसभा राज्यसभा है, इसके अलावा जहाँ पे विधानसभा है वहाँ पे सिर्फ वैसे लोगों को, ठीक है, इस राष्ट्रपति में वोट देने का अधिकार होता है जो लोग पूरी तरीके से निर्वाचित हुए हैं। मनोनीत का कोई रोल नहीं है। लेकिन यहाँ पे किसका रोल है? मनोनीत का रोल है। और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लोकसभा और राज्यसभा की बात की जा रही है। अनुच्छेद छियासठ सब आर्टिकल वन के अनुसार उपराष्ट्रपति का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है तथा ऐसे निर्वाचन में मतदान यहाँ पे गुप्त होता है। अभी देखिए एक एकल संक्रमणीय मत, अब ये यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है, एकल संक्रमणीय मत। अनुच्छेद छियासठ सब आर्टिकल थ्री के तहत उपराष्ट्रपति पद के लिए योग्यता जो होनी चाहिए, भारत का नागरिक हो, ठीक है, डजेंट मैटर कैसे, बस भारत का नागरिक हो, चाहे वो कैसे भी, ठीक है, अगर इंडिया का सिटीजनशिप उसने पा लिया है तो वो इलाइजेबल है। पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राष्ट्रपति में यही कंडीशन था। राज्यसभा सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता का उल्लेख किया हो। राष्ट्रपति में देखा था हमने कि लोकसभा क्या था उसमें, लोकसभा, ठीक है, इसमें क्या है, राज्यसभा है।
भारत के उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के सभापति के लिए चार लाख रुपए प्रति माह वेतन दिया जाता है। उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति पद के लिए वेतन नहीं प्राप्त होता है। ध्यान रखिएगा, उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति पद के लिए वेतन प्राप्त नहीं होता है, बल्कि उसको राज्यसभा के सभापति के रूप में उसको वेतन मिलता है। अनुच्छेद सड़सठ क के अनुसार उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष है। अनुच्छेद सड़सठ ख के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा के ऐसे संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसे राज्यसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत ने पारित किया है, जिससे लोकसभा सहमत है। इसमें दिया है भारत के राष्ट्रपति एवं उनके कार्यकाल है, क्योंकि ये तो पी सी एस वगैरह में नहीं आता है, या एस एस सी वगैरह की आप तैयारी करते होंगे तो आप इसे देख सकते हैं। अदरवाइज ठीक है, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन मन है तो आप देख सकते हैं। मैं धीरे धीरे ठीक है इसको आगे कर देता हूँ। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, जैसे कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है। इसके अलावा यहाँ पे ठीक है आर वेंकट यहाँ पे रमण है। इसके अलावा यहाँ पे भैरव सिंह शेखावत का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, के आर नारायण भी इम्पोर्टेंट है। और उसके अलावा यहाँ पे ठीक है वर्तमान में भी देखिए वेंकैया नायडू अभी ये चल रहे हैं। आइए कुछ हम लोग एम सी क्यू प्रश्नों को देख लेते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचक एक निर्वाचक गण द्वारा किया जाता है। अब इसके सदस्य कौन होते हैं? हमने देखा लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य हैं, मैं सभी मतलब निर्वाचित और मनोनीत दोनों होंगे, तो इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बी। अनुच्छेद छियासठ वन के तहत भारत के उपराष्ट्रपति यहाँ पे निर्वाचित होते हैं संसद के दोनों सदस्यों के द्वारा। बिल्कुल आसान है, देखिए बार बार रिपीट हो रहा है, यही फायदा है थ्योरी पढ़ने से। भारत के उपराष्ट्रपति का ठीक है यहाँ पे चयन लिख लीजिएगा किस तरह होता है, किस तरह होता है लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों द्वारा सीधे चुनाव से। देखिए एक ही प्रश्न को कैसे गोल मटोल घुमा घुमा के पूछ रहा है, सब पूछा जा चुका है। देखिए इधर सब लिया है। नीचे दो वक्तव्य यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, एक है कथन, दूसरा है यहाँ पे कारण। दोनों को आप ध्यान से देखिए। कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र तभी होगा जब वह राज्यसभा का सदस्य होने के लिए अर्हित है। बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। कैसा? पदेन सभापति होता है, ये भी हमने देख लिया। अब यहाँ पे ध्यान से पढ़ेंगे यहाँ पे तो सबसे पहले उपराष्ट्रपति राज्यसभा का क्या होता है? सभापति होता है, समझ रहे हैं ना। तो इसीलिए यहाँ पे कारण जो है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कथन का सही स्पष्टीकरण है। करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा ए।
ठीक है, देखिए कथन के कारण द्वारा पुष्टि होती है, इसमें आर्टिकल आप देख सकते हैं। नेक्स्ट, उपराष्ट्रपति से संबंधित निम्न कथनों में से कह रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है। पढ़ लेते हैं हम लोग। सही नहीं है, ध्यान रखिएगा। उपराष्ट्रपति बनने के लिए व्यक्ति के पास जनता के सदन के सदस्य निर्वाचित होने की यहाँ पे योग्यता है। ठीक है, तो यहाँ पे बिल्कुल है, कोई दिक्कत नहीं है, धूमधाम से चले गए। दूसरा, ठीक है, किसी राज्य की विधायिका का सदस्य इस पद के लिए यहाँ पे उम्मीदवार हो सकता है। देखिए किसी राज्य की विधायिका का सदस्य इस पद के लिए कह रहा है कि उम्मीदवार हो सकता है, तो ये थोड़ा सा पहला स्टेटमेंट थोड़ा फिर से देखते हैं। ठीक है, थोड़ा सा लग रहा है कि उपराष्ट्रपति बनने के लिए व्यक्ति के पास जनता के सदन के सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता है। ठीक है, ऐसा यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि दूसरा स्टेटमेंट पढ़ने के बाद फिर मुझे ध्यान में आ रहा है किसी राज्य की विधायिका का सदस्य इस पद के लिए उम्मीदवार यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि राज्य की विधायिका है, ये बिल्कुल यहाँ पे हो सकता है, इसीलिए पहला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। दूसरा है यहाँ पे उपराष्ट्रपति के पद का कार्यकाल उतना ही होता है जितना कि राष्ट्रपति का। अब उपराष्ट्रपति के पद का कार्यकाल दोनों का पाँच पाँच साल है, इसीलिए ये भी क्या है, सही है। उसको एक औपचारिक महाभियोग द्वारा पद से हटाया जा सकता है। अब देखिए औपचारिक कैसा लिखा है, औपचारिक शब्द का यहाँ पे प्रयोग किया गया है, इसीलिए सही क्या है, नहीं है। तो पहला और चौथा यहाँ पे सही नहीं है, पूछ रहा है यहाँ पे सही उत्तर चुनिए। ठीक है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे पाँच का हो जाएगा सी। देखिए दिया हुआ है, ठीक है, कि कथन, इसके अलावा यहाँ पे अभिष्ट विकल्प यहाँ पे सी है, कथन एक गलत है, कथन चार भी गलत है, क्योंकि औपचारिक महाभियोग में विशेष बहुमत की यहाँ पे क्या होती है, आवश्यकता होती है। नेक्स्ट सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का यहाँ पे निर्वाचन करता है? ठीक है, कौन करता है? लोकसभा के सदस्य या राज्यसभा के सदस्य, दोनों करते हैं। विधान मंडल का कोई रोल नहीं है, विधान मंडल में मैंने विधानसभा और विधान परिषद का कोई रोल यहाँ पे नहीं है, इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा सिक्स का ए। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रपति, देखिए फिर से क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। भारत का जो राष्ट्रपति भारत की द्वितीय उच्च, ठीक है, यहाँ पे द्वितीय उच्च न्यायिक यहाँ पे, ठीक है, पदाधिकारी है, बिल्कुल सही है, राष्ट्रपति के बाद इसी का नंबर है। उपराष्ट्रपति के पाद सॉरी पास पद से संबंध कोई औपचारिक कार्य यहाँ पे दायित्व तो यहाँ पे कह रहा है कि क्या है, नहीं है, बिल्कुल ये भी सही है। भारत का राष्ट्र उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके कार्यों का निर्वहन करता है, सही है।
उपराष्ट्रपति देखिए राष्ट्रपति की पद त्याग, अपदस्थीकरण अथवा मृत्यु के चलते राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा, बिल्कुल ये भी सही है। तो राष्ट्रपति नहीं रहेगा तो उपराष्ट्रपति काम करेगा, उपराष्ट्रपति भी नहीं रहेगा तो फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया काम करेगा। इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा सभी चारों। नेक्स्ट, उपराष्ट्रपति को उसके पद में से निम्न में से किसके प्रस्ताव द्वारा हटाया जा सकता है? किसके पद द्वारा हटाया जा सकता है? तो हटाया जा सकता है राज्य परिषद के, ध्यान रखिएगा राज्य परिषद के पद के द्वारा हटाया जा सकता है। राज्य परिषद मैंने राज्यसभा है, काउंसिल ऑफ स्टेट के रूप में समझिए इसे, राज्य परिषद का मतलब राज्य, ठीक है, सभा। नेक्स्ट, उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है। कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? राज्यसभा में, चूंकि लोकसभा से तो इसका संबंध नहीं है कुछ, राज्यसभा में किया जाएगा। भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तावित यहाँ पे किया जा सकता है। कहाँ किया जा सकता है? केवल राज्यसभा में, ध्यान रखिएगा केवल राज्यसभा में ही किया जा सकता है। नेक्स्ट, राज्यसभा का सभापति यहाँ पे कौन है? ध्यान रखिएगा राज्यसभा का सभापति यहाँ पे कौन है? वो है यहाँ पे उपराष्ट्रपति। कौन है? उपराष्ट्रपति, आर्टिकल चौंसठ के अनुसार। निम्न में से किस एक की अध्यक्षता ऐसे के द्वारा होती है जो उसका सदस्य यहाँ पे नहीं होता है? ठीक है, इसके द्वारा, ऐसे के द्वारा लिखा हुआ, ऐसे में यहाँ पे कौन हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये हो जाएगा राज्यसभा, ठीक है। नेक्स्ट, नीचे दिए गए युग्म है उसमें सही युग्म बताइए जिसके दोनों महानुभाव उपराष्ट्रपति के पूर्व राजदूत अथवा उच्चायुक्त के पद पर रहे हैं। मैंने एक राजदूत भी है और दूसरा उपराष्ट्रपति है, वैसे व्यक्ति यहाँ पे कौन है? दो व्यक्ति, डॉक्टर एस राधाकृष्णन और दूसरे हैं यहाँ पे वीबी गिरी, ध्यान रखिएगा, ठीक है, वीबी गिरी। तो यहाँ पे देख रहे हैं डॉक्टर राधाकृष्णन उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ बावन तक यू एस एस आर, उस समय सोवियत संघ के भारत के राजदूत थे। वीबी गिरी उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यावन तक सिलोन में भारतीय उच्चायुक्त के पद पर थे। के आर नारायण भी चीन में राजदूत रहे, ध्यान रखिएगा के एन। इस प्रकार विकल्प यहाँ पे बी जो होगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस किस ने भारत के उपराष्ट्रपति का पद यहाँ पे संभाला है? किसने किसने संभाला है, देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा मोहम्मद हिदायतुल्लाह हो जाएगा। इसके अलावा अगर और देखें हम लोग तो इसमें हो जाएगा फखरुद्दीन अली अहमद नहीं होगा, नीलम संजीव यहाँ पे रेड्डी भी यहाँ पे दिया हुआ है तो मेरे ख्याल से भी नहीं होगा, ठीक है। शंकर दयाल शर्मा ये यहाँ पे होगा, ठीक है। तो इसीलिए करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसके बी, क्या हो जाएगा बी, ठीक है। तो कह रहे उपराष्ट्रपति का पद संभाला है तो मोहम्मद हिदायतुल्लाह, इसके अलावा दूसरा है यहाँ पे शंकर दयाल शर्मा। नेक्स्ट, ठीक है, देखिए यहाँ पे मोहम्मद हिदायतुल्लाह और दूसरा है शंकर दयाल शर्मा। देखिए यहाँ पे दिया भी है, श्री फखरुद्दीन अली अहमद तथा डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी भारत के उपराष्ट्रपति नहीं, नहीं रहे थे। इन्होंने सीधे भारत के राष्ट्रपति पद को, ठीक है, सुशोभित किया था, शोभा बढ़ाया था। लास्ट क्वेश्चन, श्री मोहम्मद हमीद अंसारी का भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में क्रमांक है, नंबर पूछ लिया गया, ठीक है, तो इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा, इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। तो मोहम्मद हमीद अंसारी बारहवें नंबर है, अभी जो चल रहे हैं वेंकैया नायडू है तेरहवें नंबर पे चल रहे हैं। दो हज़ार आठ में देखिए इसको पूछा जा चुका है, ठीक है, तो यहाँ पे इसे भी ध्यान रखिएगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज का एम सी क्यू प्लस थ्योरी यहीं कंप्लीट होता है, ठीक है। अब जस्ट जल्दी इंपॉर्टेंट टॉपिक आने वाला संसद, एक दो क्लास के बाद संसद को भी हम लोग बारी बारी से कंप्लीट करेंगे। Thanks for watching and जय हिंद।